जैन बच्चों, क्लास नाइन्थ में हमारा जो चैप्टर चल रहा है mathematics में वो है बहुपद, और आज हम करेंगे उसकी प्रश्नावली 2.5। तो प्रश्नावली 2.5 में जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो सारे के सारे क्वेश्चंस कुछ सर्वसमिकाओं के द्वारा हल किए जाएंगे। कौन कौन सी सर्वसमिकाएं किस क्वेश्चन में लगेंगी उसके लिए मैं हर क्वेश्चन को करने के साथ उसके साथ सर्वसमिका भी दूंगा जिससे वो हल होगा। अगर आपको सर्वसमिकाओं की पूरी लिस्ट देखनी है तो इससे पहले वाली वीडियो में मैंने सभी सर्वसमिकाओं के बारे में एक वीडियो में दिखाया है, तो आप वहां पर जाएं और उसको देखें। हमारे पास क्वेश्चन नंबर वन का जो <clears throat> क्वेश्चन नंबर वन है उसमें लिखा है उपयुक्त सर्वसमिकाओं का प्रयोग करके जो निम्नलिखित क्वेश्चन है उनका गुणनफल ज्ञात करना है। आपके पास सबसे पहला क्वेश्चन है x plus ten, x plus four multiply x plus ten. तो इसमें जो सर्वसमिका लगेगी वो होगी हमारे पास, मैं इसी के नीचे लिख देता हूं, वो होगी हमारे पास x plus a multiply x plus b <clears throat> जो कि इक्वल होता है x square plus a plus b x plus a b. इन क्वेश्चंस को करने से पहले आपको सभी सर्वसमिकाओं को याद भी करना पड़ेगा, तभी इन क्वेश्चंस को समझने में आपको आसानी होगी। तो <clears throat> ये हमारे पास एक चौथी सर्वसमिका है जिसका उपयोग इस क्वेश्चन में किया जाएगा। अगर इस क्वेश्चन को इस सर्वसमिका से कंपेयर करूं तो x की जगह x है, प्लस की जगह प्लस है, फोर की जगह a है, x की जगह x है, प्लस की जगह प्लस है और b की जगह क्या है, टेन है। इसका मतलब यह है कि a की जगह आपको फोर मिला हुआ है, b की जगह टेन मिला हुआ है, तो आपको पूरा यही कॉपी कर देना है। बस अंतर इतना है कि a की जगह आप फोर लिखोगे और b की जगह क्या लिखोगे, टेन। तो मैं अगर यहीं पर इसको लिख दूं, चाहो तो यहां पर भी लिख सकते हो, मैं यहीं पर इसको लिख देता हूं। तो क्योंकि x यहां पर भी है और x क्वेश्चन में भी है, तो पहले तो होगा x स्क्वायर, ये एज इट इज आ जाएगा, प्लस a कितना है हमारे पास फोर, b कितना है टेन <clears throat> और x तो x ही रहेगा, a कितना है फोर और b कितना है टेन। अब x स्क्वायर को ऐसे ही लिख दिया, फोर को टेन के साथ ऐड करो तो कितना आ रहा है फोर्टीन, x साथ में है और फोर टेन ज़ा फोर्टी। तो इस तरीके से हमारे पास ये पहला क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अब हम सेकंड वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारे पास जो सेकंड है वो है x plus eight multiply x minus ten. तो सर्वसमिका हमारे पास है x plus a x plus b, यही सरसमीका यहाँ पर भी लगेगी, जो है आपके पास x square plus a plus b x plus a b. अगर कंपेयर करोगे दोनों को तो आपको पता लगेगा कि ए किसके बराबर है, एट के बराबर, और बी किसके बराबर, साइन के साथ माइनस टेन के। तो आप क्या करेंगे, इसको भी इसी के तरह पे लिखेंगे, जहाँ ए है वहाँ एट आ जाएगा, जहाँ बी है वहाँ माइनस टेन आ जाएगा। तो किस तरीके से लिखने वाले हैं, इसको हम लिखेंगे इक्वल टू, इसको बिल्कुल, क्योंकि ये दोनों एक जैसे दिखते हैं तो इसको अगर तुमने ऐसे लिखा है तो इसको भी ऐसे ही लिखना पड़ेगा। तो यहाँ लिखता हूँ, तो इसमें सबसे पहले क्या है, एक्स स्क्वायर, तो इसमें भी सबसे पहले क्या होगा, एक्स स्क्वायर, ठीक हो गया। फिर इसमें यहाँ प्लस है, इसके सोल्यूशन में यहाँ प्लस है, इस आइडेंटिटी में, इस सरसमीका में यहाँ प्लस है, तो हम लगाएँगे प्लस। फिर ब्रैकेट में है ए प्लस बी, पर क्योंकि इसमें ए और बी, ए एट है, बी माइनस टेन है, तो हम एट माइनस टेन लिखेंगे। इसकी जगह एट और इसकी जगह माइनस टेन, और ये क्या है आपका एक्स प्लस ए की जगह एट और बी की जगह माइनस टेन। अब कुछ नहीं करना है, हम इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। X square eight minus ten कितना होता है, माइनस टू, तो ये हो जाएगा minus two x plus eight को टेन से मल्टीप्लाई कर दे तो ये आ जाता है माइनस एट्टी, तो फिर यहाँ आ जाएगा माइनस और ये एटी। तो ये बी पार्ट हमने यहाँ पर कर लिया। अब हम करेंगे हमारा सी पार्ट, जो कि है थ्री एक्स प्लस फोर और three x minus five. Identity फिर से वही लगेगी, कौन सी वाली, x plus a multiply x plus b equal to x square plus a plus b x plus a b. हमें कुछ नहीं करना है, पहले आप क्या करो, इन दोनों को कंपेयर करो। कंपेयर करने का मतलब ये जो पहला लिखा हुआ है, यहाँ पर जो पहला लिखा है, देखो इसमें यहाँ पर क्या है, एक्स है ना, तो अब यहाँ पर एक्स की जगह क्या है, थ्री एक्स है, ए की जगह क्या है, फोर है, इस एक्स की जगह क्या है, थ्री एक्स है, और बी की जगह क्या है, माइनस फाइव। ये मतलब है कंपैरिजन का। तो आपको जैसे इसको इसके बराबर लिखा है ना, लिखा है ना, तो इसको भी बिल्कुल ऐसे ही लिखना है, डिट्टो ऐसे ही लिखना है, बस अंतर क्या है, जैसे यहाँ x है तो आपको इसमें x की जगह हटाकर क्या लिख देना है, थ्री एक्स, ए की जगह हटाए क्या लिख देना है, फोर, बी की जगह क्या लिख देना है, माइनस फाइव, इस x की जगह क्या लिख देना है, थ्री एक्स, इस a की जगह क्या लिखना है आपको, फोर, और b की जगह कितना लिखना है, माइनस फाइव। तो मैं लिखता हूं, इसी को कॉपी करता हूं, पर क्योंकि इसके लिए यहां एक्स स्क्वायर लेना है तो इसके लिए क्या लेना पड़ेगा, थ्री एक्स का स्क्वायर A कितना है आपका? अगर इन दोनों कंपेयर करो तो ए आपको पता लग रहा है फोर है, प्लस बी कितना है, इसको इससे कंपेयर करोगे तो पता लगेगा बी कितना है माइनस फाइव, तो ये फिर प्लस नहीं आएगा, फिर यहाँ आ जाएगा माइनस फाइव। बाहर क्या है, एक्स है ना, पर आपको पता है इसमें तो एक्स है लेकिन इसमें क्या है, थ्री एक्स है ना, तो थ्री एक्स प्लस ए कितना है, कंपेयर करो तो ए फोर के बराबर है ना, तो फोर और बी, बी किसके बराबर है, माइनस फाइव। अब सिर्फ सॉल्व करना है हमें। <clears throat> थ्री का स्क्वायर कितना होता है, नाइन, एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर, क्योंकि इन दोनों का वर्ग है ना, तो दोनों के लिए वर्ग करना है। फोर को फाइव से माइनस करोगे, फोर माइनस फाइव कितना होता है, माइनस वन, उसको थ्री एक्स से मल्टीप्लाई कर लो तो हो जाएगा माइनस थ्री एक्स। इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे फोर को माइनस फाइव से तो कितना आएगा, माइनस ट्वेंटी। तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर सी भी कंप्लीट हो गया है। तो बच्चों अब हमारे पास ये डी है पार्ट, इसमें लिखा है y square plus three by two multiply y square minus three by two. अब इसमें अभी तक पिछले तीन क्वेश्चन में जो हमने सर्वसमिका लगाई थी वो सर्वसमिका यहाँ पर नहीं लगेगी, यहाँ पर सर्वसमिका थोड़ी सी बदल जाएगी। तो पहले समझ लेते हैं, हमें देख कर कैसे पता लग रहा है कि कौन सी सर्वसमिका लगेगी। देखो ये चीज यहाँ पर है, यही चीज यहाँ पर भी है, यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस है। तो तीसरी सर्वसमिका जो हमारे पास कुछ कुछ ऐसी है, कैसी है, a plus b multiply a minus b किसके इक्वल है वो, a square minus b square. तो ये वाली सर्वसमिका लगेगी यहाँ, ठीक है। अब उसके लिए आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि अगर मैं इसको इसके साथ कंपेयर करता हूं, ठीक है, आप एक चीज और ध्यान रखें, आप ए और बी की जगह एक्स और वाई ले सकते हैं, पर क्योंकि वहां हम एक्स और वाई यूज कर रहे हैं तो हम एक्स और वाई लेके चलते हैं, पर क्योंकि ऑलरेडी वाई यूज हो रहा है तो फिर हमें यही लेना पड़ेगा, तो हम यही ले लेते हैं, A plus B multiply A minus B equal to A square minus B square. अगर आप सर्वसमिका को लिख देते हैं तो उसके बाद आपका क्या काम क्या होता है कि दोनों को कंपेयर करो। ए की जगह क्या है, वाई स्क्वायर, बी की जगह क्या है, थ्री बाई टू, ए की जगह क्या है, वाई स्क्वायर, और बी की जगह क्या है, थ्री बाई टू। तो अगर इसको ऐसे लिखा है तो इसको भी तो ऐसे ही लिखना पड़ेगा। तो कैसे लिखेंगे देखिए, इक्वल टू, तो इसके लिए इसको सॉल्व कर रहे हैं ना हम, ये सर्वसमिका कौन सी इस्तेमाल होगी वो तो ब्रैकेट में लिख दिया हमने, इसको सॉल्व कर रहे हैं। तो इसको सॉल्व करने पर सबसे पहले ए का स्क्वायर लिखा, फिर माइनस बी स्क्वायर लिखा। तो ऐसे ही इसको सॉल्व करने के लिए पहले ए का स्क्वायर पर फिर माइनस बी स्क्वायर है, तो इसके लिए तो पहला ए है फिर बी है, तो इसमें पहला क्या है, वाई स्क्वायर है ना, तो वाई स्क्वायर का स्क्वायर करना पड़ेगा, माइनस बी स्क्वायर मतलब यहां पर जो दूसरा पद है, पर इसमें दूसरा पद कौन सा है, थ्री बाई टू, तो ये हो गया थ्री बाई टू का स्क्वायर। अब इसको सॉल्व करते हैं तो y, ये है वाई स्क्वायर का स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा आपका वाई फोर, यहाँ पर थ्री बाई टू का वर्ग है, मतलब थ्री का भी स्क्वायर करना है, टू का भी स्क्वायर करना है, तो थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा? नाइन, और टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा? फोर। तो इस तरीके से हमारे पास बच्चों ये डी पार्ट भी यहाँ पर कंप्लीट होता है। तो इसमें बाकी के जो दो पार्ट्स हैं वो आप खुद कर सकते हो और इस तरीके से हमारे पास ये वीडियो समाप्त हो जाती है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को शेयर जरूर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much. जय हिंद।